दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का PSD में। दोस्तों मैं आप सभी के साथ इस वीडियो के जरिए HPSSB का जो क्लर्क का एग्जाम छः पोस्ट कोड 627 का एग्जाम था आज, तो उसका क्वेश्चन पेपर शेयर करने वाला हूं सॉल्व करके। तो आप इसको पूरा देख लीजिएगा। आपके क्लर्क के एग्जाम के लिए जो पोस्ट कोड 692 का एग्जाम होने वाला है सेक्रेटरीट वाला, उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा किस लेवल का जीके पूछा जाता है क्लरिकल में। बाकी है तो ये प्लस टू लेवल का, लेकिन वो ग्रेजुएशन लेवल का है बाकी, लेकिन फ़र्क कुछ भी नहीं पड़ता जो उसमें जीके के है ना, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो आप देख लीजिएगा बड़े ध्यान से और समझ जाइएगा कि क्या पैटर्न रहता है क्वेश्चन पूछने का। और कई सारे क्वेश्चन इधर से उधर हो जाएंगे, ये संभवता है, संभावना होती है, मैक्सिमम होती है कई सारे क्वेश्चन होने की, ठीक है। और जो भाई लोग PSD के इस यूट्यूब चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब से मेरा भी उत्साह बढ़ता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो।
तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। ये सीरीज़ बी है दोस्तों, तो आपके पास जो भी है लेकिन प्रश्न मिला दीजिएगा। तो नाबार्ड ने हाल ही में भारत के किस शहर में जलवायु परिवर्तन के लिए दक्षिण पूर्वी एशिया का सबसे पहला केंद्र आरंभ किया है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर था वो था ऑप्शन डी, लखनऊ में, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2018 के लिए लोक मामले सूचकांक के अनुसार किस राज्य ने सर्वोत्तम शासित राज्यों की सूची में शीर्ष स्थिति पाई है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, केरल। और अगला क्वेश्चन है, फखर जमान जो हाल ही में सबसे तेज 1000 ओडीआई रन बनाने वाला खिलाड़ी बना, किस देश का है? तो दोस्तों जो इसका सही जवाब है वो है ऑप्शन ए, पाकिस्तान का, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन। किस राज्य सरकार ने अभी हाल ही में नागरिकों को एकीकृत सेवाएं प्रदान करने के लिए ई प्रगति कोर इनिशिएटिव आरंभ किया है? तो दोस्तों जो फोर्थ का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने हाल ही में अपनी सबसे पहली आदिवासी मानचित्रावली जो राज्य की आदिवासी जनसांख्यिकी उजागर करें लॉन्च की है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है पांचवे का वो है ऑप्शन सी, ओडिशा ने, ठीक है। तो आपको ये देख लेना है अच्छे से। तो एग्जाम में देखिए Current Affairs ही काफ़ी पूछा गया है, तो कौन सा है ये आइडिया ले लीजिएगा अपने क्लर्क का एग्जाम, सेक्रेटरीट वाले एग्जाम के लिए कि किस तरह से Current Affairs पूछा जा सकता है, ठीक है। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, संघीय सरकार ने अभी हाल ही में किस उच्च स्तरीय कमेटी का गठन किया मॉब लिंचिंग और हिंसा के विरुद्ध कानूनों का सुझाव देने के लिए? तो दोस्तों ये बहुत ही ऐसा टॉपिक था, एक अभी काफ़ी समय मॉब लिंचिंग हुई थी, इससे काफ़ी टाइम कई बारी, तो इसलिए इसको कमेटी गठित की गई थी। तो जो इससे इसका राइट आंसर है वो है option D, Rajiv Gauba committee, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
नेशनल ट्रेड कॉन्क्लेव 2018 किस शहर में आयोजित किया गया है? तो दोस्तों जो सातवें का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, न्यू दिल्ली में। ठीक है, तो भारत के गणतंत्र दिवस 2019 में किस देश के राष्ट्रपति को मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यूएसए। संयुक्त राष्ट्र विश्व युवा कौशल दिवस निम्नलिखित में से किस तारीख को मनाया जाता है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी सी, पंद्रह जुलाई को। ठीक है, नौवे का सी, पंद्रह जुलाई को मनाया जाता है। हिमाचल प्रदेश एचपी के लोकप्रिय साहसिक खेल है। तो दोस्तों दोस्तों वैसे तो लोकप्रिय सभी ही है, लेकिन जो विशेष तौर पे अगर बात की जाए ज़्यादा यहाँ पे क्या होता है, ट्रैकिंग होती है। ठीक है, बाकी हो सकता है कोई अलग आंसर हो तो आप कमेंट कीजिएगा, लेकिन ट्रैकिंग यहाँ सबसे ज़्यादा होती है, या फिर ये सभी भी बता सकते हैं। लेकिन अब स्पेशली जो पॉपुलर जो है वो ट्रैकिंग ही है ज़्यादा। वैसे तीनों चीज़ें होती है हिमाचल में, लेकिन ज़्यादा पॉपुलर ट्रैकिंग है। ठीक है, हिमाचल प्रदेश के विश्वविद्यालय के हिमा एच पी यू के प्रथम उपकुलपति कौन थे? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, आर के सिंह। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न। हिमाचल प्रदेश के निम्न किस जिले में कोई शहरी आबादी नहीं है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है option A, Lahaul and Spiti. ठीक है, जनसंख्या 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंग अनुपात है। तो दोस्तों जो इसमें दिया गया है वो है ऑप्शन डी, नौ सौ बहत्तर। ठीक है, और निम्नलिखित में से किस अनुसूचित जनजाति समुदाय की जनसंख्या हिमाचल प्रदेश में सर्वोच्च है? तो दोस्तों जो चौदह का राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, गद्दी की। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। सीरीज बी है ये, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया सीरीज बी है। तो दोस्तों इसका पंद्रह शिमला की नगर पालिका कमेटी का भंग कर दी गई थी, तो इसका राइट आंसर आपको कमेंट करना है, मुझे नहीं मालूम। हिमाचल प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में विधानसभा क्षेत्रों की संख्या सबसे अधिक है? तो दोस्तों जो सोलह का राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, कांगड़ा में। ठीक है, फुलैच त्यौहार किस घाटी में मनाया जाता है? तो दोस्तों फुलैच त्यौहार किस घाटी में मनाया जाता है? तो सत्रह का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, किन्नौर में मनाया जाता है। ठीक है, सुप्रसिद्ध बाबा बालकनाथ मंदिर निम्नलिखित में से किस जिले में है? तो दोस्तों जिसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, हमीरपुर, अट्ठारह का ए। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है, चमेरा बांध पावर स्टेशन हिमाचल प्रदेश में किस जिले में है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है उन्नीस का वो है ऑप्शन डी, चंबा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन बीस का, निम्नलिखित में से कौन सा औद्योगिक क्षेत्र हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में नहीं है? तो राजा का बाग सोलन में नहीं है, बाकी बरोटी वाला सोलन में है, बद्दी भी सोलन में आता है, परवाणु भी सोलन में आता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य सतलुज नदी के तट पर स्थित है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए रूपी बाबा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन से जिले में वनाच्छादित क्षेत्रफल का प्रतिशत निम्नतम है? तो दोस्तों लाहौल स्पीति का क्षेत्रफल काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन वहाँ पे वन बहुत कम है, ठीक है। तो देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न, भाखड़ा नांगल बांध का निर्माण किस वर्ष के दौरान हुआ? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी उन्नीस सौ तिरसठ को पूरा हुआ था, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, पब्बर नदी का जल पोषण निम्नलिखित में से किस हिमनद से होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी चंद्रनाहन लेक, चंद्रनाहन हिमनद से, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा छाव की घाटी? तो 25 का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन ए पिन पार्वती। अगर कंफ्यूजन हो तो कमेंट कीजिएगा, ठीक है। सुशर्मा परिवार की मूल गद्दी कहाँ पर थी? दोस्तों जो 26 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए कुल्लू। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, इसका इस पर कंफ्यूजन है इसलिए नहीं बताऊंगा, आप कमेंट कमेंट कीजिएगा 27 का राइट आंसर जो चंबा के राजा से संबंधित है। तो 28 का बताते हैं, बुशहर राजा का अंतिम राजा कौन था? ये था पदम सिंह। और जब गुरु गोविंद सिंह ने प्रवास किया था कुल्लू राज्य का राजा कौन था? दोस्तों ये भी कंफ्यूजन में है इसलिए नहीं बताएंगे। रवीनगढ़ के किले का निर्माण किसने किया था? दोस्तों जो तीसवें का राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी वीर प्रकाश ने। लॉर्ड कैनिंग शिमला गए थे, कब आए थे? अठारह सौ इकसठ में, लेकिन कंफ्यूजन है, ठीक है, इसलिए ऑफिशियल Answer Key का वेट कीजिएगा। Cecil hotel Shimla was earlier known as, Shimla की सीसिल होटल पहले जानी जाती थी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए ओबेरॉय होटल। चौरासी क्षेत्र हिमाचल प्रदेश के किस जिले में आता है? तो दोस्तों 33 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी चंबा में। बौद्ध क्षेत्रों में लामा नृत्य कहलाता है। तो दोस्तों इसमें भी कंफ्यूजन है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा छूम, ठीक है, लेकिन कंफ्यूजन है। चावल की खेती का संबंध निम्नलिखित में से किस हड़प्पा स्थल से, से रहा है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन बी लोथल, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन, किस ग्रंथ ने जैनवाद के मूल धर्म सिद्धांत का व्यवहार किया? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी मूल सूत्रा। औषधि का सर्व सर्वारंभिक उल्लेख ढूंढा जा सकता है। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है सैंतीस का वो है ऑप्शन सी अथर्ववेद में, है ना। गुप्त काल में निम्नलिखित में से कौन सी धातु का बड़े पैमाने पर निर्यात किया जा सक जाता था? तो दोस्तों जो 38 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी लोह इस्पात, आयरन एंड स्टील, ठीक है।
तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, बुद्ध शब्द का आशय है। तो दोस्तों जो Buddha, word of Buddha means, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी ज्ञान संपन्न। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न। गुप्तोत्तर काल में निम्नलिखित में से किस शहर ने अपनी महत्वपूर्ण स्थिति खोई? तो दोस्तों पाटलिपुत्र ही महत्वपूर्ण शहर था, इसने अपनी स्थिति भी खोई थी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। तो दोस्तों 41 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी गुजरात। ध्रुव सेन कहाँ का राजा था? गुजरात का। सेन राजवंश का संस्थापक था। दोस्तों जो 42 का राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी विजय सेन। एकमात्र सुल्तान जिसने स्वयं को खलीफा घोषित किया था। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है मुबारक शाह खिलजी। तो बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, तालिकोटा के युद्ध के समय विजयनगर का महाराजा कौन था? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है 44 का वो है ऑप्शन सी सदाशिव राव। तो चलिए बढ़ते हैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। अकबर ने जिस सूफियाना मत को प्रस्तुत किया उसे अकबर ने कहा था। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए दीन इलाही। शिवाजी के चरित्र गठन पर निम्नलिखित में से किसका विशेष प्रभाव था? तो माता जी का था। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। न्याय की जंजीर का संबंध था। तो जो इसका राइट आंसर है वो है जहांगीर, 47 का डी। तो 48 जरतुश्त जरतुश्त धर्म का प्रभाव भारत में किस समुदाय द्वारा लाया गया? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी पारसियों द्वारा। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्नों की ओर। तो दोस्तों जो ये 49 का जो क्वेश्चन है, ब्रिटिश कालीन बंगाल में भारत में बंगाल का मध्य वर्ग मुख्य था। तो इसमें बड़ा भारी कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है क्योंकि मनी लैंडर्स काफ़ी सक्रिय थे, तो इसका ऑप्शन डी राइट आंसर लग रहा है मुझे। तो अतिवादियों में सर्वाधिक उत्कृष्ट नेता थे दोस्तों, जो अपने एक्सट्रीमिस्ट नेता थे वो थे, उनमें सबसे जो उत्कृष्ट जो आउटस्टैंडिंग बंदे थे तो वो थे बाल गंगाधर तिलक जी। बंगाल विभाजन किसके द्वारा किया जा जाना चाहा गया था बंगाल का विभाजन? तो लॉर्ड कर्जन। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों के प्रति भारत का रवैया कैसा था? आपको पता है, सक्रिय मदद, एक्टिव हेल्प। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा ने किसको अपना स्थायी अध्यक्ष चुना? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत ने गुटनिरपेक्ष आंदोलन का प्रथम सम्मेलन कब हुआ था भारत में? तो वो हुआ था उन्नीस सौ तिरासी में। तो चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी प्राथमिक शैल कहलाती है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए इग्नियस रॉक। ठीक है, आग्नेय शैल। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्नों की ओर। 56, निम्नलिखित में से कौन सी तरंगे सभी भूकंपीय तरंगों में सबसे तीव्रगामी है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए प्राइमरी वेव्स। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर।
निम्न में से किसे थंडर स्टॉर्म क्लाउड्स भी, भी कहा जाता है? तो जो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी क्यूमुलोनिम्बस, ठीक है, क्यूमुलोनिम्बस इसका राइट आंसर है। सभी प्रकार की आंधियों में सबसे छोटी किंतु सर्वाधिक विनाशकारी तथा प्रचंड है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है हरिकेन। सपाट शीर्ष वाले समुद्री उठान कहलाते हैं। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा गाइड्स, ठीक है, गयुट्स। सपाट शीर्ष वाले समुद्री उठान कहलाते हैं गयुट्स, ठीक है। सर्वाधिक लवणता मिलती है तो इनमें से बतानी है आपको। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है रेड सागर, रेड सी, लाल सागर, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की ओर। तो पादप वृद्धि के लिए सर्वोत्तम मृदा है। तो दोस्तों जो इसके लिए राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए सैंडी लोम, ठीक है, रेतीली दोमट मिट्टी पौधे के प्लांट प्लांट ग्रोथ के लिए बेस्ट होती है। निम्नलिखित में से क्या समान खाद्य श्रृंखला का एक हिस्सा नहीं है? तो दोस्तों इसमें से डी खाद्य श्रृंखला का हिस्सा नहीं लगता है इनके साथ। तो तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगर कोई कुछ कोई गलत हो तो कमेंट कीजिएगा, लेकिन अपनी ओर से लगभग सही किए हैं। निम्न में से क्या निर्वनीकरण का एक प्रतिकूल प्रभाव नहीं है? तो दोस्तों बाढ़ की वजह से बिल्कुल भी निर्वनीकरण नहीं होता है। तो बाकी भूस्खलन से होता है, मरुस्थलीकरण से होता है, अम्ल वर्षा से होता है, ठीक है। स्टेपी एक लाक्षणिक वनस्पति है। तो दोस्तों 64 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ह्यूमिड रीजन्स सी, ठीक है। Steppe is characteristics vegetation of humid regions, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों बद्दू मुख्यतः पालते हैं। तो बद्दू जो ये है अफ्रीकन महाद्वीप में होते हैं, तो ये पालते हैं, उत्तरी अफ्रीकन की ओर होते हैं, तो ये पालते हैं ऊँट को। क्विनिन का निष्कर्षण किन निम्न की छाल से किया जाता है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, सिक, सिकोना वृक्ष, सिकोना वृक्ष, सिकोना ट्री, ठीक है। तो 66 का सी, क्विनिन का निष्कर्षण निम्न की छाल से किया जाता है, तो सिकोना वृक्ष से। पौधरोपण कृषि है। तो दोस्तों जो 67 का है प्लांटेशन एग्रीकल्चर is क्या है? तो दोस्तों इसमें लगता तो डी है, क्योंकि इसमें कैपिटल इंटेंसिव भी है, लेबर इंटेंसिव भी है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। रशिया मुख्य उत्पादक है। तो दोस्तों रशिया जो है इनमें से उनमें से मेनली नेचुरल गैस का है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न। Mount Everest is located, Nepal में है माउंट एवरेस्ट। कार्डमम की पहाड़ियों को यह भी कहा जाता था पहले, तो दोस्तों इसको कहा जाता था येलागिरी की पहाड़ियाँ, ठीक है। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। कलादन एक महत्वपूर्ण नदी है। तो दोस्तों 71 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, मिजोरम की, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
सेवेंटी टू, निम्नलिखित स्थानों में से कौन दिसंबर माह के दौरान अधिकतम सूर्य प्रकाश पाता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा मेरे ख्याल से वो है ऑप्शन सी कन्याकुमारी, दिसंबर के समय अधिकतम सूर्य प्रकाश पाता है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चनों की ओर। निम्नलिखित राज्यों में से कौन अम्लीय मृदा धारण नहीं करता? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, एसिडिक सॉइल्स कौन से राज्य में नहीं होती है? राजस्थान। तो इसके जो और भी स्टेट है आपको पता होना चाहिए, गुजरात में, हरियाणा में, पंजाब में एसिडिक सॉइल्स नहीं होती है। ठीक है, भाखड़ा नांगल परियोजना के अंतर्गत किस नदी का दोहन किया जा रहा है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी सतलुज। भारत के किस राज्य का लिंगानुपात एक हज़ार से अधिक है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। तो दोस्तों सेवेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सी भारत में सबसे लंबी सिंचाई की नहर है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी इंदिरा गांधी नहर। ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, आईआरडीपी का मुख्य लक्ष्य है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी ग्रामीण विकास तथा गरीबी उपशमन। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन सेवेंटी एट। सेवेंटी एट का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा इसमें जो प्राथमिक शिक्षा के सार्वत्रिकरण के लिए ही, वैसे तो ये बेसिक, बेसिक प्राइमरी एजुकेशन से ही रिलेटेड था, सेकेंडरी एजुकेशन तो थी नहीं इसमें पहले, जब उन्नीस सौ पचानवे में स्टार्ट किया था तो यूनिवर्स यूनिवर्सलाइजेशन के लिए था, प्राइमरी एजुकेशन के लिए, सब तरह से मजबूत करने के लिए। वैसे मध्याह्न भोजन योजना, ठीक है, तो नाबार्ड का मुख्यालय कहाँ है? तो ये है मुंबई में। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों हम इस पा, इस पार्ट में सिर्फ 85 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, बाकी के 85 क्वेश्चन अगले वीडियो में, क्योंकि सभी क्वेश्चन अभी तक सेलेक्ट नहीं किए गए हैं, क्योंकि सभी के आंसर नहीं मिले हैं, तो गलत बताना गलत बात है। तो ठीक है, देखते हैं करेंसी स्वैप एक उपकरण है जो नियंत्रित करता है। तो 80 का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन डी, विभिन्न करेंसी के रोकड़ प्रवाह, cash flow in different currencies. ठीक है, currency swap is an instrument to manage. तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है option D, cash flows in different currencies. ठीक है, तो देखते हैं 81, तो 81 गिल्ट एज मार्केट का आशय है। तो दो, दोस्तों आपके साथ क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, आप खुद बताइएगा कमेंट में कि मेरे उन वीडियो से कितने सारे क्वेश्चन मिले हैं, बहुत मिले हैं, आपको दिख जाएंगे, दिखे होंगे। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B, market of government securities, gilt edge. ठीक है, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, भारत की मौद्रिक नीति की घोषणा की जाती है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है रिजर्व बैंक के ऑफ इंडिया के गवर्नर द्वारा की जाती है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
भारत सरकार के कुल घाटे में किसका प्रमुख योगदान रहता है? तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है फिस्कल डेफिसिट, ऑप्शन सी राजकोषीय घाटा। अदृश्य निर्यात का आशय निम्न निम्न में से निम्न के निर्यात से है। Invisible export means export of. तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए सर्विसेज। ठीक है, the speaker of Lok Sabha can resign. तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है लोकसभा के अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? वो देते हैं लोकसभा के उपाध्यक्ष के पास। ठीक है, तो दोस्तों बाकी के क्वेश्चन देखेंगे नेक्स्ट पार्ट पे। तब तक के लिए आप PSD के यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं सभी सब्जेक्ट्स पर वीडियो, और हर दिन PSD के यूट्यूब चैनल पर अलग अलग सब्जेक्ट पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, उनको जरूर देख लीजिएगा। और इस प्रश्न पत्र को बड़े ध्यान से देखिए क्योंकि आपके सेक्रेटरीट वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा और आपको गाइड भी करेगा। ठीक है, तो मुझे दीजिए इजाज़त, जुड़े रहिए PSD के साथ।